Hello guys and welcome to the 13th class of Adobe Photoshop CC 2020 Beginners Guide. I hope अभी तक आप लोगों ने बहुत सारी चीज़ें सीखी होंगी और आप लोगों को अभी तक के क्लास में मज़ा भी आ रहा होगा। एंड जैसे जैसे हम लोग प्रोग्रेस करते जाएंगे हमारी जो फोटोशॉप को यूज़ करने की जो टेक्निक है वो हमारी थोड़ी थोड़ी एडवांस होते जाएगी और हम लोग नई नई चीज़ों को सीखना स्टार्ट करेंगे। I hope अभी तक की क्लास आपके लिए ईजी रही होगी। अब धीरे धीरे जैसे जैसे हम लोग आगे क्लास में प्रोग्रेस करेंगे तो थोड़ी सी चीज़ें और ज़्यादा डिफिकल्ट होती जाएंगी। तो क्लास के साथ बने रहिए एंड कंटिन्यूसली हमारे वीडियोस को देखते रहिए। ऑलराइट गाइस, तो आज के क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं एडवांस सिलेक्शंस में object selection, magic wand and किस तरह से हम लोग quick सिलेक्शन को यूज़ करते एंड अगर हम लोगों को थोड़ा कॉम्प्लेक्स सिलेक्शन अगर बनाना होगा तो वो हम लोग कैसे बना सकते हैं। एंड गाइज अभी आगे आने वाली जितनी वीडियोस होंगी वो थोड़ी ड्यूरेशन में लेंदी होंगी। मैं छोटी करने की कोशिश कर सकता हूँ बट इसमें ऐसा हो सकता है कि कहीं इंपॉर्टेंट चीज़ें मिस ना हो जाए। तो please I request you guys कि आप वीडियोस को पूरी स्टार्ट से एंड तक देखिए एंड यहाँ पे आपके सीखने में बहुत ज़्यादा मदद हो सकती है because her topic पे जब मैं कोई चीज़ एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो वो जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड अगर किसी भी चीज़ को अगर आप मिस आउट कर देंगे तो शायद से आपके लिए वो टूल या वो ऑप्शन को यूज़ करने में डिफ़िकल्टी आ सकती है। ऑलराइट गाइस, तो hello guys, welcome to GFX Gyan. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर रोशन। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। एंड गाइज एज यूजुअल जैसे मैं हर वीडियो में आपको बोलता हूँ, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए ताकि दूसरों को पता चले कि वीडियो कैसी है। एंड जो चैनल पे आ रहे हैं वो वीडियो देखने से पहले आपके कमेंट्स को रीड करके वीडियो को देखना स्टार्ट करें। ऑलराइट गाइज, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो गाइस सिलेक्शन टूल इससे पहले आप लोग यूज़ करना स्टार्ट करें, मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें क्लियर कर देना चाहता हूँ क्योंकि इन टूल्स को लेके ना थोड़ी बहुत मिसकंसेप्शंस होती हैं कि ये जादू जैसे काम करते हैं। मतलब कि अगर आपने सिर्फ एक बटन दबाया तो आप बहुत अलग अलग तरीके के कॉम्प्लेक्स सिलेक्शंस या बैकग्राउंड रिमूवल और ये सब चीज़ें कर सकते हैं। ना गाइस ऐसा नहीं होता, ये बहुत टीडियस प्रोसेस होता है कभी कभी because it completely depends on the kind of image you are getting. तो जैसा आपको इमेज मिलेगा या जैसा आपको यहाँ पे एक वर्क मिलता है, ठीक है, और क्या आप आउटपुट निकालना चाहते हो और किस तरह का आप कंपोजिशन तैयार करना चाहते हो, उस हिसाब से आपको यहाँ पे आपके टूल्स को यूज़ करना पड़ता है। ना मोस्टली जो अभी मैं आपको सिखाने वाला हूँ ये सारे के सारे बेसिक्स हैं। आगे आने वाले जितने भी क्लास होंगे, जब हम लोग एडवांस क्लासेस में जाएंगे तो हम लोग और कॉम्प्लेक्स तरीके को देखेंगे कि आप एक कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स सिलेक्शंस कैसे करते हैं। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल ये जो इमेज आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो हेयर डिटेल है ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स है और यहाँ पे मैंने इसे बहुत आराम से इस जगह पे डिटेल के साथ में एक्सट्रैक्ट किया हुआ है, जहाँ पे इतने बारीक बारीक हेयर्स को यहाँ से एक्सट्रैक्ट करना is not a simple task, but हम लोग इसे कर सकते हैं। नाउ अगर आप फोटोशॉप की बात करें तो फोटोशॉप जैसे जैसे न्यूअर वर्जन्स के साथ आ रहा है, यहाँ पे जो इनकी लर्निंग सिस्टम है, because now Photoshop has introduce lot of A I systems. Adobe Sensei करके एडोबी ने अपना एक एआई सिस्टम तैयार किया हुआ है जो ऑटोमेटिकली बहुत सारे चीज़ों को रीड करता है, लर्न करता है, समझता है एंड बहुत कुछ आपको अपने आप करके देता है। अब फॉर एग्जांपल अगर आपने न्यूअर वर्जन ऑफ फोटोशॉप 2021 को देखा होगा या आपने कुछ वीडियोस देखे होंगे, अगर नहीं देखे होंगे तो मैं रेकमेंड करूंगा कि आप यूट्यूब पे जाके या फिर आप एडोबी के वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं कि किन न्यू फीचर्स के साथ में ये एप्लीकेशन लॉन्च हो चुका है। आगे कुछ टाइम में मैं भी आप लोगों को दिखा दूंगा, because अभी तक मैंने वर्जन को अपग्रेड नहीं किया है और मैंने वर्जन परचेस नहीं किया है। तो मैं जैसे ही उसे वर्जन को अपग्रेड कर लूँगा उसके बाद मैं आप लोगों को एक वीडियो बना के शेयर कर दूंगा कि क्या-क्या नए-नए फीचर्स आए हैं 2021 के अंदर। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। सो सिलेक्शन टूल्स की कैटेगरी में जो नेक्स्ट टूल्स हम लोगों को मिल जा रहे हैं वो है आपके object selection tool, quick selection tool and magic wand tool. अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा रिवर्स ऑर्डर में जाऊंगा। मैं यहाँ पे सबसे पहले कवर करूंगा Magic Wand tool, फिर quick selection and then object selection. ठीक है, because ये टूल्स इतने ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है नहीं, बहुत सिंपल टूल्स हैं और बहुत क्विकली आप इनको यूज़ कर सकते हैं। नाउ ये बहुत ज़्यादा इमेज स्पेसिफिक टूल्स हैं, मतलब कि आपके पास इमेजेस कैसे हैं और किस तरह के इमेजेस को आप सिलेक्ट करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंगली आप इन टूल को यूज़ करेंगे। अब ये टूल हर तरह के इमेज पे काम करेंगे ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, तो ये मिसकंसेप्शन पे नहीं रहना। जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि ये टूल जादू जैसा काम करेंगे और आपने एक क्लिक किया तो सब कुछ सारा का सारा काम हो जाएगा। गाइज यहाँ पे आपकी स्किल्स भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है और जितने भी प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं इंडस्ट्री के अंदर उन्होंने सालों लगा दिए हैं इस चीज़ को मास्टर करने में। ऑलराइट, बट कुछ टेक्निक्स मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे जिसके हेल्प से आप क्विकली भी काम कर सकते हैं। तो Magic Wand tool की अगर हम लोग बात करें तो जैसे कि यहाँ पे ये नाम बता रहा है Magic Wand, तो ये एक जादुई टूल जैसा है, तो आप क्लिक करेंगे तो सिलेक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप ऊपर देख लेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स मिल जाते हैं जहाँ पे आपको न्यू, ऐड, सब्ट्रैक्ट, इंटरसेक्ट का ऑप्शन मिल जा रहा है, जो मैंने आपको प्रीवियसली बता दिया है कि ये क्या होते हैं और इन्हें कैसे यूज़ किया जाता है। सैम्पल साइज होते हैं, number of pixel sampled by this tool, कितने पिक्सल्स को वो सैंपल करेगा वो हम लोग यहाँ से एवरेज सेट कर सकते हैं। पॉइंट सैंपल होगा या फिर हम लोग three by three, five by five या अगर कोई रेंज अलग चाहिए तो हम लोग उसे भी सेटअप कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिलेगा पॉइंट सैंपल। उसके बाद मिलता है tolerance. Tolerance is basically number of colour sampling. अब यहाँ पे 256 कलर्स मिलते हैं, मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया था कलर मोड में कि आरजीबी में आपको 256 कलर्स मिलते हैं, 0 टू 255। तो यहाँ पे हम लोग टॉलरेंस सेट कर सकते हैं कि एक अगर सर्टन कलर को आप सैंपल कर रहे हैं कितने रेंज तक की कलर को आप सैंपल कर सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल मैं इसे सेट कर देता हूँ लेट्स से 20 पे, और मैं आपको यहाँ पे एक इमेज पे दिखा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे ग्रेडेशन तैयार किया है, तो ये सॉलिड ब्लू कलर है और ब्लू से ब्लैक तक का यहाँ पे हम लोगों को रेंज मिल जा रहा है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे आके अपने टूल को सिलेक्ट करूँ Magic Wand को, और मैं अगर यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ओके, तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे टॉलरेंस 20 रखा हुआ है। तो if I just zoom in and मैं अगर एक पहले एक सिंगल पिक्सल को अगर क्लिक कर लूँ तो ये सिलेक्शन स्टार्ट हो गया, लेकिन ये पूरे इमेज को सिलेक्ट नहीं करेगा, ठीक है। ये एक सर्टन रेंज को सिलेक्ट करता है। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पहले पिक्सल को क्लिक किया तो इसकी टॉलरेंस थी 20 की, तो ये अराउंड 20 पिक्सल यानी कि 20 कलर रेंज जब चेंज हो रहा है, मतलब ये जो ब्लू है ये ऑब्वियसली कलर चेंज हो रहा है जैसे जैसे ओवर द टाइम ये ट्रैवल कर रहा है, ठीक है। तो ये 20 पिक्सल तक कलर चेंज हो रहा है तो उतने इंटेंसिटी को वो सिलेक्ट करेगा। तो फॉर एग्जांपल ये ब्लू ओरिजिनल 255 का था, उसके बाद हो सकता है 254, 253, 252, 250 एंड ऐसे ही ये जब तक इसका कॉइन काउंट 20 कम नहीं हो जाता तब तक ये इस तरह से उस रेंज तक के कलर को सिलेक्ट करेगा। अगर मैं आपको यहाँ पे इन्फो दिखा दूँ इस चीज़ का, so we can see the first pixel 255, हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं आरजीबी में 255, एंड अगर मैं नीचे आ जाऊँ इस जगह पे तो अराउंड 234, यानी 20 पिक्सल का यहाँ पे आपको डिफरेंस मिल जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली 20 टू 22 पिक्सल्स का आपको यहाँ पे डिफरेंस मिल जा रहा है। तो ये रेंज हो गया। अगर आप इसी रेंज को थोड़ा और इंक्रीज कर देंगे तो लेट्स फॉर एग्जांपल अगर हम लोग इसे कर दें यहाँ पे 150 और फिर मैं अगर यहाँ पे सिलेक्शन करता हूँ and if I click it and now अगर आप देखेंगे तो ये रेंज थोड़ी सी और ज़्यादा हाई हो गई, लेकिन ये उससे ज़्यादा नहीं जाएगा क्योंकि मैंने सिर्फ 150 कलर सैम्पल्स ही बोले हैं सर्टन कलर के। तो यहाँ पे ब्लू है तो मैंने उसके ब्लू के 150 सैम्पल्स कलर सैम्पल यानी कि जो कलर ग्रेडेशन होता है अपना, यहाँ पे इस चीज़ को मैंने 150 तक ही सैम्पल करने के लिए कहा है उससे। तो this is like how the tolerance work. उसके बाद हम लोगों को मिल जाता है एंटी एलियास, जो मैंने आपको बताया था कि एजेस को सॉफ्ट करने में काम आता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट टैब आपको मिल जाता है वो है कॉन्टिग्यूअस का। अब कॉन्टिग्यूअस कैसे काम करता है? नाउ जब ये ऑप्शन ऑन होता है आपका तो आप कोई भी कलर सैंपल कर सकते हैं। अभी फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे आ जाऊँ, मैं ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं क्या हुआ, यहाँ पे इस पिक्सल पे जैसे मैंने क्लिक किया it started picking up all the colours. But यहाँ पे चीज़ क्या थी, मैंने क्लिक किया इस जगह पे, इस सैंपल पे, लेकिन इसने पूरे इमेज पे सैंपल करना स्टार्ट कर दिया। पहली तो चीज़ है जो मैंने टॉलरेंस रखा था वो बहुत हाई रखा था, यानी कि 113 रखा हुआ है, तो इसने ज़्यादा वेराइटी ऑफ कलर्स को पिक किया। अगर मैं इस टॉलरेंस को थोड़ा सा कम करके आपको दिखाऊं एंड फिर मैं अगर यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये बहुत कम रेंज के कलर्स को पिक करेगा। ओके, अब अगर इस कॉन्टिगुअस को मैं ऑफ कर दूँ तो देखिए क्या होता है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा Irrespective of the available pixel. अब पहले क्या हो रहा था, जहां मैंने क्लिक किया उसके ही नेटिव पिक्सल्स को वो सिलेक्ट करता है, यानी कि जो भी उसके बाजू में है या उससे नियरेस्ट जो भी पिक्सल्स होते हैं और जहाँ पे भी उसको सिमिलर कलर मिलेगा वो उसको सिलेक्ट करता है। लेकिन जैसे ही मैंने कॉन्टिगुअस को ऑफ किया तो वो अपने बाजू में नहीं, पूरे इमेज में जहाँ पे भी उसको सिमिलर कलर का पिक्सल मिलेगा वो उसे सिलेक्ट करना स्टार्ट कर देगा। तो कॉन्टिगुअस ऑन होने से क्या होता है, वो सिर्फ अपने आजू बाजू के पिक्सल को सिलेक्ट करता है एंड कॉन्टिगुअस ऑफ होने से वो पूरे इमेज में उसको जहाँ पे भी सिमिलर पिक्सल्स मिलेंगे उसको वो सिलेक्ट कर लेगा। अब उसका एक अच्छा एग्जांपल हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं फ्लावर पे। अगर मैं कॉन्टिगुअस ऑन कर देता हूँ एंड मैं क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं इसने फ्लावर को तो सिलेक्ट किया लेकिन उसने सिर्फ इतने ही रेंज को सिलेक्ट किया, जबकि ये सिमिलर कलर यहाँ भी है, यहाँ भी है और यहाँ पे पीछे भी हम लोगों को मिल जा रहा है। ऑलराइट, तो अगर समझिए आपको सारे फ्लावर्स को अगर सिलेक्ट करना है तो आप क्या करेंगे, इस कॉन्टिगुअस को ऑफ करेंगे एंड अब आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि सारे के सारे सिमिलर सनफ्लावर्स जो येलो कलर में है वो सिलेक्ट हो गए। तो येलो कलर लाइट से डार्क ऑरेंज या फिर जो भी थोड़ा बहुत उसमें मिलते जुलते कलर होंगे वो हम लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अब ये कैसे सिलेक्ट हो रहा है, टॉलरेंस के वजह से, क्योंकि हम लोगों ने येलो से लेके डार्क येलो, मीडियम येलो या फिर उससे भी डार्कर येलो तक का जो रेंज होता है उसको यहाँ पे सेट करके रखा है with the help of tolerance. तो ऐसे आप सिलेक्शन कर सकते हैं एंड सिलेक्शन करने के बाद जो आप इस पर करना चाहे वो कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप इसमें थोड़ी सी और ब्राइटनेस या आप इस पर इसके कलर को चेंज करना चाहें तो यहाँ पे आप ह्यू एंड सेचुरेशन की एक यहाँ पे आप ले सकते हैं adjustment layer and then you can do the changes to the colours like this, इस तरह से। ठीक है, अभी परफेक्ट सिलेक्शन नहीं है तो हम लोग ज़्यादा यहाँ पे कुछ चेंजेस नहीं करेंगे, लेकिन हम लोग हल्के मुल्के यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं। ठीक है, तो this is how you can make the adjustment. तो ये तरीका हो गया जिससे हम लोग सिलेक्शंस कर सकते हैं with the help of magic wand tool. उसके बाद जो ऑप्शन मिलता है sample all layers. Sample all layers काम आता है जब हम लोग कंपोजिट तैयार करते हैं एंड पूरे इमेज में या फिर पूरा जो आपका लेयर का स्ट्रक्चर होता है उसमें कहीं से भी वो पिक्सल को सैंपल कर सकता है। अभी फ़िलहाल क्या ये ऑफ होने से क्या हो गया, जिस इमेज को मैंने सिलेक्ट किया हुआ है सिर्फ उसी के कलर सैंपल होंगे, लेकिन ये ऑप्शन ऑन होने से अगर आपके लेयर्स पैनल में बहुत सारे लेयर्स है और आपने कंपोजिट तैयार किया है तो वो पूरे कंपोजिट में से कलर्स को पिक करेगा। अब बाजू में जो ऑप्शन दो मिल जा रहे हैं हम लोग को, select subject and select mask, ये मैं आपको एंड में बताऊंगा बिकॉज यहाँ पे बाकी के टूल्स भी हम लोग देख लेते हैं क्योंकि ये कॉमन टूल आपको मिलेंगे बाकी के टूल्स में भी। ओके, तो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टूल की तरफ which is quick selection tool. Quick selection.
जैसा कि नाम यहाँ पे बता रहा है, क्विकली हम लोग किसी भी पिक्सल को या किसी भी इमेज को हम लोग सिलेक्शंस कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये एजेस फाइंड आउट करता है, आपके इमेजेस में एजेस कहाँ होते हैं एंड अकॉर्डिंगली यहाँ पे वो सिलेक्शन करता है। अब सिलेक्शन टूल बेसिकली काम कैस-, करते कैसे हैं, यहाँ पे what they do, they look for contrast. जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सेपरेशन करने के लिए ये टूल्स देखते हैं एजेस को। जैसे ये बैकग्राउंड है और ये फोरग्राउंड है, तो ये जो पतली सी लाइन यहाँ पे जा रही है दैट्स एन एज। तो when we use this tool, जब हम लोग इस टूल को यूज़ करते हैं, ये ऑटोमेटिकली उन एजेस को आइडेंटिफाई करते हैं एंड सिलेक्शन करना स्टार्ट कर देते हैं। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने quick selection tool को लिया एंड मैं यहाँ पे पेंट करना स्टार्ट करता हूँ, तो ये टूल डायरेक्टली यहाँ पे सर्च करना स्टार्ट कर देता है कि एजेस कहाँ पे, यानी कि कलर डिफरेंसेस कहाँ पे, कॉन्ट्रास्ट कहाँ पे। पीछे हम लोग को लाइटर बैकग्राउंड मिल रहा है, आगे डार्कर है, तो उसको समझ में आ जा रहा है कि दोनों के बीच का जो सेपरेशन लाइन है वो ये एज है। तो now it starts selecting this entire image. तो इस तरह से मैं पेंट करते जा सकता हूँ। ना quick selection tool is brush type tool. तो यहाँ पे आपको न्यू, ऐड, सब्ट्रैक्ट के साथ साथ में यहाँ पे आपको एक ब्रश टूल मिलता है, जहाँ पे आप आपके ब्रश के साइज़ को कम ज़्यादा रख सकते हैं। अगर आप बारीक सिलेक्शन करना चाहते हैं, अगर आप बहुत बड़े इमेज को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आप इसका साइज़ बड़ा रख सकते हैं and then you can go and paint like this. तो आप क्विकली इस तरह से पेंट करते जा सकते हैं। तो जैसे जैसे आप पेंट करते जाएंगे, जहाँ जहाँ उसको एज मिलेगा एंड कॉन्ट्रास्ट मिलेगा, कॉन्ट्रास्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर एज पे कहीं पे भी सिमिलर तरीके का अगर कलर मिल जाएगा तो वो सिलेक्शन ख़राब कर देगा। लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर हम लोग यहाँ पे आए, देखते हैं चलिए कि ये सिलेक्शन कैसे करता है। अब यहाँ तक तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हम लोगों को ये दो कलर के बीच में डिफरेंसेस हैं, तो वो ईजिली उस चीज़ को आइडेंटिफाई कर ले रहा है और यहाँ पे हम लोगों को अच्छी खासी सिलेक्शंस मिल जा रही है। तो मैं क्विकली यहाँ पे इस तरह से पेंट करते जाता हूँ ब्रश के जैसा एंड ये हमारा सिलेक्शन इस तरह से बन के रेडी हो जाता है। यस, कुछ कुछ एजेस डिफ़िकल्ट होते हैं इस टूल को आइडेंटिफाई करना, तो हम लोगों को बहुत अच्छे तरीके से एज पे आके मैनुअली पेंट करना होता है। अगर आप ज़रा भी बाहर चले गए तो वो आप बाहर के पिक्सल्स को सिलेक्ट करना स्टार्ट कर देता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप यहाँ पे इसे माइनस पे डाल दीजिए and then you can start making the adjustments and फिर ये आपका सिलेक्शन अंदर आ गया। अब ब्रश की साइज़ बड़ी होने की वजह से आप बहुत बारीक जगहों पे काम नहीं कर सकते, तो आप क्या कर सकते हैं, ब्रश को आप छोटा कर लीजिए एंड देन छोटा करने के बाद में आप यहाँ पे हल्का हल्का इस तरह से पेंट करके सिलेक्शंस रेडी कर सकते हैं। तो ब्रश के साइजेस के साथ में आप कंटिन्यूसली खेल सकते हैं, यानी उसे कम ज़्यादा आप रख सकते हैं एंड अकॉर्डिंगली जैसा आपका सिलेक्शन की रिक्वायरमेंट हो उस तरह से आप उसे एडजस्ट करिए एंड अपने सिलेक्शन को और परफेक्ट करिए। तो इस तरह से आपका ये सिलेक्शन बन के रेडी हो जाता है। And again now how you can use this image, आप सिंपली कॉपी एंड पेस्ट कर सकते हैं इसे। ये आपकी नई लेयर पे आ गई। अब इसके पीछे आप कोई भी बैकग्राउंड या दूसरा डाल सकते हैं, बट अभी ये इमेज परफेक्टली रेडी नहीं है बिकॉज अगर हम लोग यहाँ पे एजेस पे आ जाए तो आप देख सकते हैं इसकी एजेस बहुत ख़राब है।
ठीक है, एंड इतने ज़्यादा इसके अंदर डिटेल्स नहीं है। एंड सिंस यहाँ पे इसने इस तरह का एक जैकेट या स्वेटर पहना हुआ है जिस पे बहुत बारीक बारीक डिटेल्स यानी कि हेयर्स है, शेप्स बहुत ज़्यादा इस तरह से, अ, अनइवन सरफेसेस है, शेप्स है, तो इससे सिलेक्शंस को बनाने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी आती है। एंड कोई भी टूल ऐसे इमेजेस को, अ, सेलेक्ट करने में इतना अच्छा परफेक्टली काम नहीं कर पाता है। तो इसीलिए अब हम लोगों को यहाँ पे एडवांस टूल्स की ज़रूरत पड़ती है जब भी हम लोग यहाँ पे काम करने जाए तो। ओके, अब हम लोग यहाँ पे, अ, quick selection की ऑप्शंस की बात कर ले तो हम लोगों को new, add, subtract, brush size, जहाँ पे साइज, हार्डनेस, स्पेसिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। एंगल होता है, सैम्पल और लेयर्स, जैसे अभी प्रीवियस टूल में मैंने आपको बताया कि कंपोजिट में पूरे सारे के सारे इमेजेस को सिलेक्ट कर सकते हैं। ऑटो एनहेंस बेसिकली एजेस जो होता है उनको प्रॉपरली, अ, सिलेक्शन करने के लिए काम आता है, तो वो आइडेंटिफाई करता है कि यहाँ पे एज कहाँ पे है एंड उसे थोड़ा सा फिनिशिंग अच्छा करता है। देन हम लोग को मिल जा रहा है select subject and select mask, and ये हम लोगों को सेम पिछले टूल में यानी कि हमारे Magic Wand tool में भी मिल रहा था। ओके, एंड अब फाइनली हम लोगों को मिल जाता है object selection tool. Now this tool is very powerful tool. ये कंप्लीट ए आई बेस्ड टूल आपको यहाँ पे मिल जा रहा है, ठीक है। ये फोटोशॉप में सीसी के वर्जन्स में लास्ट तीन चार साल से यहाँ पे अवेलेबल है, यानी प्रीवियस दो तीन वर्जन्स आ गए हैं तब से ये टूल अवेलेबल था, बट प्रीवियस वर्जन्स में ये इतना ज़्यादा इफेक्टिवली काम नहीं करता था। लेकिन जैसे जैसे वर्जन्स बेटर होते जा रहे हैं, जैसे जैसे न्यूअर वर्जन्स अवेलेबल होते जा रहे हैं, ये टूल भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव होते जा रहा है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ ये object selection tool बेसिकली काम कैसे करता है। जैसे आपने इसे सेलेक्ट कर लिया, अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे मोड्स मिलते हैं, new, add, subtract, intersect, I don't think so I have to explain it. Mode मिलते हैं जहाँ पे आप रेक्टेंगल या लासो मोड ले सकते हैं। अब सिंपली आपको क्या करना है, जैसे for example if you want to separate this character from the background, तो आपको सिर्फ यहाँ पे क्लिक करके इस तरह से ड्रैग करना है। तो आप सिंपली क्लिक करिए एंड ऐसे ड्रैग करिए जिस भी सब्जेक्ट को आप सिलेक्ट करना चाहते हैं। जैसे आपने क्लिक करके ड्रैग किया, अब ये टूल ऑटोमेटिकली इस इमेज को या फिर इस सब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करना स्टार्ट करेगा एंड अकॉर्डिंगली जितना भी मैंने सिलेक्शन बनाया है इसके अंदर जितने भी ऑब्जेक्ट्स आएंगे उनको वो सिलेक्ट कर लेगा। अब आप देखिए यहाँ पे कितने अच्छे तरीके से और कितना प्रिसाइसली इस टूल ने इस सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लिया है यहाँ पे, ठीक है। कुछ एरियाज होते हैं जहाँ पे थोड़ा परफेक्शन नहीं आता है, तो वहाँ पे आप मैनुअली बाद में वापस जाके थोड़े बहुत चेंजेस या एडिशंस कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। इसमें ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप बाद में नहीं कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया कि टूल है, यहाँ पे इनको भी सीखना पड़ता है एंड हर इमेज पे ये टूल्स काम करे ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। तो थोड़ा बहुत करेक्शंस तो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। एंड यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आप एक ही टूल से सारी चीज़ें करें। अब जैसे आपने यहाँ पे इत-, इतना सिलेक्शन बना लिया, नेक्स्ट आप क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं यहाँ पे quick सिलेक्शन पे, ब्रश के साइज़ को आप यहाँ पे छोटा कर सकते हैं ऐसे, and then you can start adjusting this selections also. So ये भी आपको प्रोविज़न मिल जाती है कि आप दूसरे टूल्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। एंड ये कॉम्बिनेशन होता है, आप कंबाइन करके यहाँ पे इन टूल्स की कॉम्बिनेशंस के साथ में सिलेक्शंस को बना सकते हैं। एंड जैसे ही हमारा सिलेक्शन बन गया, अब आप इसे एक्सट्रैक्ट करके बैकग्राउंड्स में चेंज कर सकते हैं। तो मैंने इसका कुछ एग्जांपल तैयार किया है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो एज यू कैन सी, यहाँ पे मैंने जो प्रीवियसली जो इसका स्काई था मैंने उसे रिप्लेस कर दिया है। मैंने बैकग्राउंड स्काई को ज़्यादा कलर नहीं चेंज किया, मैंने उसे एक ग्रेडियंट अप्लाई कर दिया है सिलेक्शन करके। या फिर आप यहाँ पे दूसरा इस तरह का कोई बैकग्राउंड डाल सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे ऐसा बैकग्राउंड भी ऐड कर सकते हैं। आपको मेक श्योर करना है जब भी आप इस तरह के इमेजेस यूज़ कर रहे हैं तो lighting and everything you have to take care of that. Subject के ऊपर जहाँ से लाइट आ रही है तो मेक श्योर करना है कि जो बैकग्राउंड हम लोग डाल रहे हैं वहाँ पे भी लाइटिंग हमारी परफेक्ट हो। And this is how you can make a object selection. अब ऑब्जेक्ट सिलेक्शन को यूज़ करने के और भी बहुत सारे तरीके हैं। अब नेक्स्ट जो चीज़ हो जाती है वो है आपके सिलेक्शंस को रिफाइन करना। अब यहाँ पे जैसे हम लोगों ने देखा प्रीवियस एग्जांपल में, हमारा सिलेक्शन तो हो जा रहा है, लेकिन जो डिटेलिंग होती है वो डिटेलिंग हमारी पेंडिंग रह जाती है, जो एजेस होते हैं वो फिनिशिंग वहाँ पे नहीं आती है, ठीक है। तो अब हम लोग उसे रिफाइन कैसे करें, तो यहाँ पे हम लोग एक अच्छा खासा एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो आई हैव दिस सब्जेक्ट या फिर ये एक फोटोग्राफ है, मुझे क्या करना है, इस कैरेक्टर को बैकग्राउंड से सेपरेट करना है। अगर हम लोग यहाँ पे डिटेल्स की बात कर ले तो बॉडी तो हमारे पास है ही, यानी कि इसकी जो ओवरऑल, अ, जो, अ, एजेस हैं वो अच्छे खासे अपीयर हो रहे हैं। कुछ जगह पे यहाँ पे कलर्स आपस में ब्लेंड हो जा रहे हैं, तो शायद से हमारे टूल को डिफ़िकल्टी आए इन एजेस को आइडेंटिफाई करने के लिए, ठीक है। बिकॉज बाकी जगह पे तो ये ठीक है, बिकॉज, uh, लाइटर एंड डार्कर यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट दिखाई दे रहा है एंड, uh, यहाँ पे भी ठीक ही है, बट, uh, ये एज पे थोड़ी सी डिफ़िकल्टी आ सकती है। एंड, uh, दूसरी जो चैलेंजिंग चीज़ होती है हमारे लिए वो है हेयर्स को करना। तो यहाँ पे मैं एक छोटा एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट जब हम लोग एडवांस सिलेक्शन मोड में जाएंगे तब मैं आप लोगों को ये एग्जांपल भी दिखाऊंगा कि इसे कैसे किया जाता है। बट जो मैं अभी टेक्निक दिखा रहा हूँ उसके हेल्प से आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं, सिमिलर टेक्निक से ये काम करता है एंड आप ऐसा सिलेक्शन भी बना सकते हैं, ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट होता नहीं है। बट यहाँ पे ये थोड़ा सा ट्रिकी इमेज है, ओके, तो थोड़ा सा अलग अप्रोच लेना पड़ता है वहाँ पे। Now what I can do, simply अगर मुझे इस, अ, कैरेक्टर को सिलेक्ट करना है या फिर इस ऑब्जेक्ट को या सब्जेक्ट को मुझे बैकग्राउंड से अगर सेपरेट करना है तो मैं क्या करूँगा, मैं आता हूँ यहाँ पे सिलेक्ट सब्जेक्ट, या फिर आप यहाँ से कोई भी टूल ले सकते हैं, सिलेक्ट सब्जेक्ट। तो ये ऑप्शन, ये ऑप्शन अब ऑलमोस्ट आपको सेम मिलते हैं। तो आपको क्या करना है, सिलेक्ट पे जाना है, सब्जेक्ट पे क्लिक करना है।
Now depending on your image size and image quality यहाँ पे थोड़ा टाइम लग सकता है। अब देख सकते हैं यहाँ पे जो मैं इमेज यूज़ कर रहा हूँ ये नीचे 4000 बाय 6000 का साइज़ है, ये बहुत हाई रेजोल्यूशन इमेजेस है। अब हाई रेजोल्यूशन इमेजेस इसलिए यूज़ किए जाते हैं ताकि आपको एक एक डिटेल मिल जाए एंड ताकि आप जब इस तरह का सिलेक्शंस बना रहे हैं तो आप बहुत रिफाइंड सिलेक्शंस तैयार कर सके। गाइज, कोई भी लो क्वालिटी इमेजेस को लेके आप सिलेक्शंस बनाने की कोशिश ना करें, ट्राई करें कि जितना हो सके उतना ओरिजिनल साइज़ इमेज का आपको मिले। अगर आपने उसे किसी डीएसएलआर कैमरा से या अच्छे फ़ोन से भी क्लिक किया है तो मेक श्योर करिए कि उसका रेजोल्यूशन, जो, जो इमेज रेजोल्यूशन है, जो इमेज डायमेंशन है, वो बहुत ज़्यादा हाई हो ताकि आप अच्छे से उसे सिलेक्ट करके या बैकग्राउंड सेपरेशंस कर सकें। अब आप देख सकते हैं हमारे टूल ने ऑलमोस्ट अच्छा काम किया है। कुछ जगहों पे इसने थोड़ा बहुत छोड़ दिया है सिलेक्शंस को। Let's look at that. तो अगर मैं यहाँ पे जूम कर लूँ तो जैसे मैंने बताया था कि यहाँ पे जो कॉन्ट्रास्ट है थोड़ा कम हो जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे भी मैंने आप लोगों को जो स्टार्टिंग में बताया कि थोड़ा सा यहाँ पे ये सिलेक्शन करने में तकलीफ देगा क्योंकि बैकग्राउंड और जो एज है वो ऑलमोस्ट एक हो जा रहा है, ठीक है। एंड यहाँ पे भी दूसरी जो चीज़ हम लोग देख सकते हैं कि जो हेयर है वो ऐसा रफ सिलेक्शन। अगर मैं अभी इसे आपको सेपरेट करके दिखाऊं, कॉपी एंड पेस्ट, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो एज है, जो हेयर्स है, वो उतने परफेक्टली सिलेक्ट नहीं हुए एंड कुछ जो हमारे डिटेल्स है इसके जैकेट के वो भी हमारे लूज़ हो चुकी है, ठीक है। तो अब हम लोग उसे थोड़ा सा करेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे अंडू कर देता हूँ and let's come back and let's refine this thing. तो अब आपको इसे अगर प्रॉपरली यहाँ पे लेके आना है या फिर इसे फिल करना है तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, let's go to our select and mask option, ठीक है। इस ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पे लिखा है क्रिएट और रिफाइन अ सिलेक्शन। तो first let's click on this thing. जैसे आपने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे ये एक अलग सा विंडो या टैब जैसा ओपन हो गया। अब यहाँ पे आप थोड़ी बहुत रिफाइनमेंट्स कर सकते हैं। तो अब फॉर एग्जांपल हम लोगों ने एक देखा कि ये जो है आ, हमारा ऐड नहीं हुआ था, तो यहाँ पे आपको कुछ व्यू मोड्स मिलते हैं जहाँ पे मैं इसे सेट कर देता हूँ फिलहाल के लिए ओवरले पे। ये सारा का सारा पैनल मैं आपको आने वाले क्लास में जो है जब हम लोग एडवांस ऑप्शंस देखेंगे तब मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूँगा। अभी फ़िलहाल के लिए जो ज़रूरी ऑप्शंस है उसे हम लोग देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे व्यू को ओवरले पे रखता हूँ, आप किसी पे भी रख सकते हैं, black, white, black and white, on layers, marching ant, onion skin. तो जैसा आप इसे रखना चाहते हैं आप इसे रख सकते हैं। मैं इसे फिलहाल के लिए ओवरले पे रख देता हूँ। यहाँ पे कीबोर्ड शॉर्टकट्स भी आपको मिल जाते हैं। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो हम लोगों को ये जैकेट का वाला हिस्सा हम लोगों को यहाँ पे ऐड करना है। तो मैं सिंपली यहाँ पे आता हूँ इस ऑप्शन पे विच सेज ब्रश मोड। तो ये हम लोगों को जो तीसरा टूल मिल जा रहा है यहाँ पे, ये तीसरा ऑप्शन हम लोगों को इसे सिलेक्ट करना है। एंड then ये प्लस एंड माइनस मोड पे है, तो जब आप यहाँ पे पेंट करेंगे इस तरह से तो ये प्लस मोड है, मतलब आप उतने हिस्से को वापस ऐड कर रहे हैं। तो एक ब्रश के जैसा होता है, तो आपको सिंपली यहाँ पे बहुत बारीकी से पेंट करना है। ब्रश के साइज़ को थोड़ा इंक्रीज़ कर सकते हैं, आपको लगता है कि बहुत छोटा ब्रश है तो आप यहाँ पे इसे बड़ा कर दीजिए। And now when you start adding this thing, अब क्या होगा, इतना ये हिस्सा हमारा वापस से ऐड हो जाएगा। तो आप आराम से बैठ के इसको थोड़ा थोड़ा करके रिफाइनली इस पर काम कर सकते हैं ईजिली। अगर आप पेन टैबलेट या फिर ड्राइंग टैबलेट्स का अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आप इसमें और अच्छे तरीके से काम कर सकेंगे। अब गलती से कभी क्या होता है, हमारा ये बाहर चला गया, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम लोग ब्रश को माइनस मोड पे डालते हैं and then let's do it again and we will subtract those areas. ठीक है, तो आप आराम से इस चीज़ को ऐड कर सकते हैं या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे भी इसे इस तरह से पेंट कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे भी कुछ हिस्से हमारे छूट गए। देन इस जगह पे हम लोग आ जा सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे भी हमारा थोड़ा बहुत हिस्सा रह गया, तो हम लोग यहाँ पे पेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं ज़रा और इन डेप्थ में नहीं जाता हूँ, आप लोग इसे आराम से कर सकते हैं। ठीक है, अब बारी आती है यहाँ पे हेयर के लिए। तो अब हेयर के लिए हम लोगों को यहाँ पे मिल जाता है एक रिफाइन टूल। तो हम लोगों को ये सेकेंड टूल चूज़ करना है विच सेज रिफाइन सिलेक्शन। इसे सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे भी आपको सेम ऑप्शन मिलेंगे ब्रश के। अब आपको क्या करना है, जिस भी पिक्सल को आपको सिलेक्ट करना है या फिर अच्छे तरीके से रिफाइन करना है, आपको सिर्फ उन एजेस पे ब्रश को रन करना है। तो if I just simply click here and run it like this, तो अब यहाँ पे हमारा टूल टेक्सचर एंड कलर्स को आइडेंटिफाई कर रहा है एंड यहाँ पे उसकी सिलेक्शंस वो क्रिएट कर रहा है। तो ये टूल बहुत सिंपल तरीके से काम करता है। ये टेक्सचर्स को देखता है, बैकग्राउंड फोरग्राउंड का जो भी टेक्सचर होता है या जिस पिक्सल को हम लोग सैंपल कर रहे हैं, जहाँ पे भी मैं क्लिक करके यहाँ पे इस तरह से जब ब्रश को रन करता हूँ तो वो टेक्सचर को सैंपल कर लेता है और उसे सेपरेट करने की कोशिश करता है। तो मैं यहाँ पे भी इसे रन कर देता हूँ। इस तरह से स्लोली हम लोग इस पर काम करेंगे। देन आप चाहिए तो यहाँ पे एजेस या कोई और हिस्सों पे भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरह से। ठीक है, आपको लगता है कि यहाँ पे भी होना चाहिए तो आप ऐसे पेंट कर सकते हैं and you can try to make selections. तो जिन हिस्सों पे आपको लगता है कि यहाँ पे ये सेपरेट होना चाहिए तो आप ऐसा पेंट करके रख सकते हैं। ओके, अब इन एरियाज पे आपको पेंट करने की यूजुअली ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली ब्रश लेके भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यानी कि आपको क्या करना है, सिंपली माइनस पे डालिए और इस तरह से ब्रश के हेल्प से आप इस तरह से ये कलर पेंट कर दीजिए। तो एक तो यहाँ पे हम लोग मास्क ऐड कर रहे हैं। अब क्या करना है आपको, यहाँ पे ये हो चुका है। नेक्स्ट हम लोगों को राइट साइड में आना है, यहाँ पे सिलेक्शंस में, यहाँ पे एज डिटेक्शन बंद कर देता हूँ मैं, रिफाइनमेंट भी फिलहाल के लिए बंद करता हूँ। नेक्स्ट जो ऑप्शन हम लोगों को टर्न ऑन करनी है वो है डीकंटेमिनेट कलर्स, बिकॉज अभी जो ये बाल हैं या फिर जो इसके एजेस हैं, इस पे जो कलर आ रहा है वो बैकग्राउंड का आ रहा है, तो हम लोगों को वो बैकग्राउंड कलर कंप्लीटली निकाल देना है। तो हम यहाँ पे डीकंटेमिनेट कर देते हैं। यहाँ से हम लोग वैल्यू सेटअप कर सकते हैं कि कितना डीकंटेमिनेशन हम लोगों को चाहिए। तो ये आपको एक्सपेरिमेंट करना होगा और आपके इमेजेस को देख देख के कितना आपको चाहिए, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, वैल्यूज़ के साथ खेल सकते हैं। Output to new layer with mask हम लोग करेंगे एंड हम लोग ओके करते हैं।
ओके करने के बाद में आप देख सकते हैं हमारा इमेज जो है इस तरह से बैकग्राउंड से सेपरेट हो गया। अब चलिए हम लोग इसे चेक करते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक सॉलिड बैकग्राउंड डालता हूँ and let's check, and you can see ये बहुत अच्छे तरीके से सेपरेट हो चुका है। एंड अगर मैं यहाँ पे हेयर के पास आऊँ एंड हम लोग अगर चेक करें तो देखिए हेयर भी बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे ये सेपरेट हो चुका है। एंड यहाँ पे आप जूम भी करेंगे तो देख सकते हैं एक एक एजेस यहाँ पे बैकग्राउंड के साथ ईजिली मर्ज हो जा रहे हैं। तो अब यहाँ पे इजीली आप बैकग्राउंड रिप्लेसमेंट कर सकते हैं एंड इस, इस इमेज को या फिर इस फोटोग्राफ को आप किसी भी तरह के अलग तरीके के पोस्टर या कॉम्पोजिट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, तो आई होप आप लोगों को ये तीनों टूल्स समझ में आए रहेंगे। तो ये बेसिक इंट्रोडक्शन हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया, ये टूल कैसे फंक्शन करते हैं। आने वाले एडवांस क्लास में हम लोग एडवांस टॉपिक्स पे भी जाएंगे और किस तरह से इसे और एडवांस तरीके से यूज़ किया जा सकता है वो मैं आपको सिखा दूंगा। अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो इमेजेस के लिंक मैं आप लोगों को नीचे प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर आप डायरेक्टली जा सकते हैं pexels डॉट कॉम पे। जैसे आप देख सकते हैं मैंने इन इमेजेस को डाउनलोड किया है पेक्सल्स के वेबसाइट से। वहाँ से आप free to use for commercial use के लिए या लाइसेंस फ्री इमेजेस डाउनलोड कर सकते हैं और आप उसे यूज़ कर सकते हैं। ऑलराइट, सो आई होप आप लोगों को आज की क्लास इंटरेस्टिंग लगी रहेगी एंड आज आपने कुछ नया सीखा होगा। आने वाले क्लास में हम लोग और एडवांस फीचर्स की तरफ जाएंगे। तब तक के लिए चैनल के साथ बने रहिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन एंड नोटिफिकेशंस ऑन रखिए। ओके, तो आज के क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। And guys just like every class, मैं आज के क्लास में भी आप लोगों को बताना चाहूँगा कि गाइज अगर आप वीडियोस देख रहे हैं, वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिए एंड लाइक करके शेयर भी करिए। Okay, so thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।